हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं योगेश आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल the music feel में। दोस्तों आज मैं आपको मेरा एक फेवरेट सॉन्ग प्ले करना सिखाऊंगा, Tujhe Dekha to Ye Jana Sanam from the movie DDLJ Dilwale Dulhania Le Jayenge. और दोस्तों इस सॉन्ग को गाया है मेरे favourite singer Kumar Sanu sir और Lata Mangeshkar मैम ने। दोस्तों गाना स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये गाना ई माइनर स्केल के अंदर है, तो देख लीजिए। पहले मैं आपको ई माइनर स्केल बजा के दिखाता हूं, देखिए। दोस्तों इस कंप्लीट सॉन्ग को हम 8 बेसिक कॉर्ड के अंदर प्ले करना सीखेंगे। देख लीजिए कौन सी कौन सी कॉर्ड है। पहली कॉर्ड है ई माइनर, इसके बाद डी मेजर, नेक्स्ट कॉर्ड है जी मेजर, इसके बाद है बी माइनर, इसके बाद है सी मेजर, नेक्स्ट कॉर्ड है ए मेजर, इसके बाद बी मेजर और लास्ट कॉर्ड है दोस्तों ए माइनर। तो इतने कॉर्ड्स के अंदर हम इस कंप्लीट सॉन्ग को प्ले करना सीखेंगे। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और सीखते हैं सॉन्ग को कीबोर्ड के ऊपर प्ले करना। दोस्तों गाने की शुरुआत डायरेक्ट लाइन से होती है, तो देख लीजिए मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूं। और इसको प्ले करने के लिए मैंने वायलिन इंस्ट्रूमेंट का यूज किया है। लेफ्ट हैंड के अंदर मैं जो भी कॉर्ड प्ले करूंगा वो आपको स्क्रीन के ऊपर टॉप लेफ्ट साइड कॉर्नर में डिस्प्ले होती रहेगी। आइए देखिए। इसके बाद दोस्तों संतूर का एक इंट्रो म्यूजिक आता है, देखिए मैं आपको ये पहले बजा के दिखाता हूँ। अब मैं आपको ये स्लो करके प्ले करना सिखाता हूँ। ई माइनर स्केल आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में प्ले करना है और एक ही बटन के ऊपर आपको राइट हैंड की 3 उंगलियां यूज करनी है, लाइक this. देखिए। उसके बाद D major chord left hand के अंदर और डी से डी बटन तक डिसेंडिंग ऑर्डर में आना है, लाइक this. देखिए।
अब जब आप इसको थोड़ा सा फास्ट प्ले करेंगे तो ये कुछ ऐसा साउंड करेगा, देखिए। इसके बाद दोस्तों स्ट्रिंग्स की एक रनिंग आएगी, देखिए मैं प्ले करके दिखाता हूं आपको। आइए दोस्तों मैं आपको ये स्लो करके प्ले करना सिखाता हूं। इसके बाद वापस से संतूर, देखिए। इसके बाद स्ट्रिंग्स का फिलर, देखिए। वापस से संतूर, वापस से स्ट्रिंग्स। इसके बाद गाना स्टार्ट हो जाता है। तो देख लीजिए वायलिन इंस्ट्रूमेंट का मैंने यूज किया है इसको प्ले करने के लिए। यहाँ पे स्ट्रिंग्स का एक फिलर आएगा, वापस गाना कंटिन्यू, वापस से स्ट्रिंग्स का फिलर, वापस गाना कंटिन्यू, वापस स्ट्रिंग्स का फिलर, वापस गाना कंटिन्यू, वापस स्ट्रिंग्स का फिलर, वापस गाना कंटिन्यू। दोस्तों इसके बाद एक बार और रिपीट करेंगे गाने की लाइंस को, देखिए फीमेल वॉइस में भी, वापस स्ट्रिंग्स का फिलर, वापस गाना कंटिन्यू, वापस स्ट्रिंग्स का फिलर, गाना वापस से कंटिन्यू।
यहाँ पे दोस्तों जो मैं कॉर्ड ले रहा हूँ ये बी माइनर का कॉर्ड लिया है मैंने। वैसे ओरिजिनल डी मेजर कॉर्ड लगाया हुआ है, बट मैंने अपनी तरफ से इसके अंदर बी माइनर यूज किया है, बट आप इसमें डी मेजर या बी माइनर दो में से कोई भी यूज कर सकते हो। वापस गाना कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद गाने की वही मेन लाइंस दोबारा से रिपीट होंगी। दोस्तों इसके बाद गाने का एम फर्स्ट म्यूजिक आ जाता है। देखिए मैं आपको ये प्ले करना सिखाता हूँ किस तरीके से प्ले करेंगे। स्ट्रिंग्स का मैंने यहाँ पे यूज किया है। देखिए इसको थोड़ा सा फास्ट प्ले करेंगे तो ये कुछ ऐसा साउंड करेगा। देखिए इसके बाद कोरस, देखिए अगेन गाना कंटिन्यू। इसके बाद संतूर का फिलर, अगेन वायलिन, वापस संतूर, वापस से वायलिन, इसके बाद वापस से संतूर। इसके बाद दोस्तों गाने का अंतरा स्टार्ट हो जाता है। आइए मैं आपको ये प्ले करना सिखाता हूँ। यहाँ पे संतूर का फिलर, वापस गाना कंटिन्यू। यहाँ पे फ्लूट का एक छोटा सा फिलर आएगा, देखिए, वापस गाना कंटिन्यू, वापस से यहाँ पे संतूर का फिलर, वापस गाना कंटिन्यू, वापस से यहाँ पे फ्लूट का एक फिलर, वापस से गाना कंटिन्यू करेंगे। देखिए इसके बाद दोस्तों गाने की मेन लाइंस को दोबारा से रिपीट करेंगे। देखिए मैं आपको फटाफट से बजा के दिखा देता हूँ। इसके बाद दोस्तों गाने का म्यूजिक नंबर 2 स्टार्ट हो जाता है। आइए मैं आपको ये प्ले करना सिखा देता हूँ। तो इसको प्ले करने के लिए मैंने स्ट्रिंग्स का यूज़ किया है, देखिए। इसके बाद फ्लूट, वापस से स्ट्रिंग्स, वापस से फ्लूट, इसके बाद वापस से स्ट्रिंग्स, देखिए। इसके बाद लास्ट में संतूर। इसके बाद दोस्तों गाने का अगला अंतरा स्टार्ट हो जाता है, जो कि बिल्कुल सेम ही टेक्निक से आपको प्ले करना है, उसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। फाइनली दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोगों ने 8 बेसिक कॉर्ड के अंदर इस कंप्लीट सॉन्ग को प्ले करना सीख लिया है। अगर आपका कोई डाउट हो या कुछ चीज़ नहीं समझ में आई हो तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, या फिर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं आपका कोई क्वेश्चन है या आप क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन का बटन होगा वो भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों इसी के साथ मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।